जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Study Uk में। Online Study Uk में हम बात करने वाले हैं आज हमारा जो लेक्चर है ट्वेंटी लेक्चर है, ठीक है। तो साइंस mcq का ट्वेंटी लेक्चर है, इसमें हमने थर्टी क्वेश्चन करवाए थे, ठीक है। कल की हमारी वीडियो नहीं हो पाई थी तो आज हमने जारी कर दी है, अब से कंटिन्यू चलेगा, ठीक है। और कुछ दिन में इसका टाइम भी फिक्स कर देंगे, ठीक है, तो क्लासें चलती रहेंगी। तो बने रहिए Online Study Uk के साथ, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करें, जिससे कि एक मनोबल बढ़ता रहे, ठीक है, और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते रहेंगे, ठीक है। तो आइए बात करते हैं, ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक की, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक हमारा जो है, कौन सा अंग रोगाणुओं का विनाश करता है, ठीक है, कौन सा अंग रोगाणुओं का विनाश करता है तथा शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है, शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है, कौन सा होता है? Which organs destroy germ and is called the police guard of the body, ठीक है, the police guard of the body. कौन सा ऐसा जर्म होता है जो ऑर्गन्स को डिस्ट्रॉय करके, ठीक है, रोगाणुओं का विनाश करता है और शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है, कौन सा होता है? टॉन्सिल हो गया, यकृत हो गया, वृक्क हो गया, किडनी, और लसिका ऊतक हो गया, लिम्फेटिक टिश्यूज, ठीक है। तो टॉन्सिल, लीवर, किडनी और लिम्फेटिक टिश्यू कौन सा होता है आपका? ये आपका आंसर है जो लीवर होता है, ठीक है, लीवर जो होता है, लीवर ही क्या करता है? रोगाणुओं का नाश करता है, रोगाणुओं का विनाश करता है, डिस्ट्रॉय करता है ऑर्गन्स को, जर्म को, ठीक है, जर्म को क्या करता है? डिस्ट्रॉय कर देता है, और यही क्या कहलाता है? पुलिस गार्ड ऑफ बॉडी कहलाता है लीवर, ठीक है। तो बात करें लीवर की, तो लीवर की बात करेंगे, यकृत जो होता है, लीवर क्या करता है? रोगाणुओं का विनाश करता है, यानी कि जर्म को डिस्ट्रॉय करता है तथा शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है, पुलिस गार्ड ऑफ बॉडी कहलाता है। कौन सा? लीवर हो गया, ठीक है। फिर बात करते हैं लीवर जो यकृत है वो क्या है? कूफर्स सेल पाए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन बनेगा कि आपका कूफर्स सेल कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। तो कूफर्स सेल कहाँ पाए जाते हैं? कूफर्स सेल कहाँ पाए जाते हैं? यकृत में पाए जाते हैं, और जो रोगाणुओं को नष्ट करते हैं, ठीक है, जो जर्म को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, किल कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो है, मानव शरीर की शरीर की सबसे बड़ी जो ग्रंथि कौन सी है? सबसे बड़ी ग्रंथि भी यकृत ही है, लीवर है, जो पित्त यानी कि बाइल्स का निर्माण करती है, ठीक है। और बाइल्स का निर्माण कौन, निर्माण कहाँ पे होता है? यकृत में ही होता है, लीवर में, ठीक है, बाइल्स का। इसके बाद बात करें यकृत द्वारा स्रावित पित्तरस, ठीक है, जो बाइल्स होते हैं और उनका पित्ताशय में संचित होता है। तो जो पित्तरस होते हैं उसका संचय कहाँ पे होता है? पित्ताशय द्वारा, पित्ताशय में होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हो गया आपका question number two. Question number two की बात करें तो हम क्वेश्चन नंबर टू, जीवाणु की खोज किसने की थी, ठीक है।
जीवाणु की खोज किसने की थी? तो जीवाणु की खोज, ठीक है, जीवाणु का जो स्ट्रक्चर होता है इस टाइप से दिखाई देते हैं ये, ठीक है। तो जीवाणु A V Leeuwenhoek, Robert Hooke, Robert Koch, Louis Pasteur, ठीक है। तो जीवाणु यानी कि द बैक्टीरिया वाज डिस्कवर्ड, ठीक है, तो the bacteria was discovered A V Leeuwenhoek, Robert Hooke, Robert Koch, Louis Pasteur. तो इनमें से कौन सा है? ठीक है, तो कौन सा है? ये है ल्यूवेनहॉक। ए वी ल्यूवेनहॉक ने क्या करा था, जो बैक्टीरिया का डिस्कवर्ड बाय बैक्टीरिया, ठीक है, तो डे, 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 आपका बैक्टीरिया को बैक्टीरिया को की खोज किसने की थी? आपका जो ए बी ल्यूवेनहॉक ने करी थी, ठीक है। इसके बाद बात करें इसकी तो जो जीवाणु होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, एवी ल्यूवेनहॉक ने इसकी खोज कब करी थी? सोलह सौ चौहत्तर में, यानी कि 1674 में करी थी। कितने में? 1674 में करी थी। इन्हें फादर्स ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या बनता है, फादर्स ऑफ बैक्टीरियोलॉजी किसे कहते हैं? ठीक है, फादर्स ऑफ बैक्टीरियोलॉजी किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं जीवाणु विज्ञान का पिता? तो ये कहते हैं एवी ल्यूवेनहॉक को, ठीक है। तो किसी भी प्रकार से घुमा के पूछ सकता है क्वेश्चन, और इन्होंने 1674 में सन भी पूछ सकता है, ठीक है। तो कब करा था इन्होंने डिस्कवर? तो 1674 में, और इनको क्या कहते हैं? फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं, और जीवाणु का अध्ययन क्या कहलाता है? बैक्टीरियोलॉजी। और इसके बाद बात करें तो रॉबर्ट हुक ने क्या करा था? रॉबर्ट हुक ने करा था 1665 में कोशिका की खोज, ठीक है, कोशिका की सेल की खोज करी थी, ठीक है, 1665 में। और रॉबर्ट कोच की बात करें, रॉबर्ट कोच ने क्या करा था? इन्होंने सूक्ष्म जैविकी, ठीक है, सूक्ष्म माइक्रोबायोलॉजी, सूक्ष्म जैविकी यानी कि माइक्रोबायोलॉजी के क्षेत्र में युग पुरुष माने जाते हैं, ठीक है। तो इन्होंने इसमें रिसर्च करी थी सूक्ष्म जैविकी में, रॉबर्ट कोच ने माइक्रोबायोलॉजी में। और बात करें लुइस पाश्चर की, तो लुइस पाश्चर ने क्या करा था? विशेष खोज करी थी रेबीज वैक्सीन की, ठीक है, किसकी? रेबीज वैक्सीन की। तो ये क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट करते हैं बात, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हीमोफीलिया। जो हीमोफीलिया रोग होता है, हीमोफीलिया रोग, हीमोफीलिया डिजीज इज, ठीक है, हीमोफीलिया डिजीज इज आनुवांशिक रोग यानी कि जेनेटिक डिजीज हो गया, और कैल्शियम की कमी से होता है, यानी कि कैल्शियम डिफिशियंसी ऑक्योर्स, और रुधिर की कमी से होता है, किसकी कमी? रुधिर की कमी, लैक ऑफ ब्लड, और उपयुक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ दीज, ठीक है। तो आनुवांशिक रोग यानी कि जेनेटिक डिजीज हो गया, और कैल्शियम की कमी से होता है, यानी कि कैल्शियम से डिफिशियंसी ऑक्योर और लैक ऑफ ब्लड हो गया, ठीक है, ऑप्शन सी और नन ऑफ these हो गया। तो हीमोफीलिया रोग क्या है? हीमोफीलिया रोग क्या है? ठीक है, तो हीमोफीलिया रोग क्या है? ये है एक हीमोफीलिया रोग क्या है आपका? जेनेटिक रोग है। क्या है? अनुवांशिक रोग है, जेनेटिक रोग है, ठीक है, जेनेटिक रोग, जेनेटिक डिजीज है, ठीक है, जेनेटिक डिजीज है आपका, अनुवांशिक रोग है। हीमोफीलिया की बात करें तो हीमोफीलिया एक आनुवांशिक रोग है, हीमोफीलिया एक जेनेटिक रोग है जिसमें शरीर से बाहर बहता हुआ रक्त जमता है, ठीक है। क्या होता है? शरीर में जो रक्त बहता है वो जमता जमता नहीं है, ठीक है, जमता नहीं है वो, ठीक है। और यह बीमारी रक्त में थ्रोम्बोप्लास्टिन नामक पदार्थ की कमी से होती है। और यह बीमारी किस लिए भाई, हीमोफीलिया रोग किस कारण से होता है, ठीक है, तो ये भी तो क्वेश्चन बन सकता है कि हीमोफीलिया रोग किस किस की कमी से, किस रक्त में किसकी कमी से बनता है, तो थ्रोम्बोप्लास्टिन की कमी से ये, ठीक है, ये थ्रोम्बोप्लास्टिन की कमी नामक पदार्थ से की कमी से ये रोग हीमोफीलिया रोग होता है, ठीक है। क्या आनुवांशिक रोग है, जेनेटिक रोग। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर है हीमोग्लोबिन, ठीक है, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? What metals do haemoglobin contain, ठीक है, what metals do haemoglobin contain? C U plus, M G plus, F E plus, Z N plus. तो हीमोफी जो हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है, कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है इसका ब्लड के अंदर। तो जो हीमोग्लोबिन होते हैं, हीमोग्लोबिन, तो वो क्या धातु को कंटेन करता है, कौन से मेटल्स को कंटेन करता है? C U plus, M G plus, F E plus और जेड एन प्लस, कौन से को कंटेन करता है ये? ये करता है एफ ई प्लस को कंटेन करता है, ठीक है, एफ ई प्लस धातु होती है इसमें हीमोग्लोबिन में, ठीक है। तो इसकी बात करें, इसको explain करें इनके ऑप्शनों को, तो हीमोग्लोबिन जो होता है, हीमोग्लोबिन में एफ ई धातु पाई जाती है, एफ ई धातु को कंटेन करता है और एफ ई की कमी से क्या होता है, ठीक है, तो एफ ई की कमी से क्या होता है, एनीमिया होता है। क्या होता है एफ ई की कमी से? एनीमिया होता है, ठीक है। तो एम जी की कमी से क्या होता है, एम जी की कमी से जो पेशी तंत्र और तंत्र का तंत्र का रोग होता है, ठीक है, पेशी तंत्र और तंत्र का तंत्र का रोग होता है। इसके बाद जो जेड एन की कमी होती है, जिंक की कमी से उपापचयी, जो उपापचयी क्रिया प्रभावित होती है, ठीक है, डाइजेशन की जो क्रिया होती है वो प्रभावी हो जाती है, मतलब प्रभावित होती है, इफेक्टिव इफेक्ट पड़ता है इसमें। और सीयू की कमी से क्या होता है, ये डाइबैक ऑफ शॉर्ट्स रोग होता है। पौधे में क्या होता है, इसकी सीयू की कमी से पौधे में डाइबैक्स, डाइबैक्स ऑफ शॉर्ट्स रोग होता है। इसके बाद नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव, विटामिन को हार्मोन की, हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है, किस विटामिन को हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है, तो which vitamin is also called a hormone, ठीक है, which vitamin also called a hormone, ठीक है, तो हार्मोन किस विटामिन को कहते हैं, vitamin A, vitamin B, vitamin D और विटामिन ई, ठीक है, तो कौन सा विटामिन है ये, विटामिन डी जो आपका है, विटामिन डी को क्या बोलते हैं, हार्मोन बोलते हैं, ठीक है, हार्मोन बोलते हैं विटामिन डी को। बात करें विटामिन डी के बारे में, ठीक है, विटामिन डी को जो बोला जाता है हार्मोन बोला जाता है, ठीक है, हार्मोन बोला जाता है विटामिन डी को। और मानव मूत्र में जो मानव का यूरिया होता है उसमें विटामिन डी पाया जाता है। और जो मछली का जो फिश लीवर होता है, मछली का यकृत में भी विटामिन डी पाया जाता है, ठीक है, तो विटामिन डी को क्या बोलते हैं, हार्मोन बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number six. Question number six की बात करें हम तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन यकृत में होता है किंतु इसका संग्रह होता है, ठीक है भाई, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन कहाँ होता है क्वेश्चन बना था, तो उसमें क्या था कि इसका जो परिवर्तन होता है वो यकृत में होता है, लीवर में होता है, किंतु इसका संग्रह होता है, ठीक है, इसका संग्रह कहाँ होता है, यह इकट्ठा कहाँ पे होता है, तो इसकी बात करें glucose change in glycogen in the liver but is stored, ठीक है, बट it is stored, ठीक है, तो ये स्टोर कहाँ पे होता है, तो ये यकृत में, लीवर में, तिल्ली में, जो स्प्लीन में, और यकृत और पेशियाँ जो लीवर एंड मसल्स में, और ए एंड बी हो गया, ठीक है। तो किसमें होता है इसका जो स्टोर्ड जो होता है वो किसमें होता है, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में जो चेंजेज होता है यकृत में, वो स्टोर कहाँ पे होता है, ठीक है, तो कहाँ पे होता है वो स्टोर, वो स्टोर होता है आपका किसमें होता है स्टोर, वो होता है आपका यकृत में स्टोर होता है, लीवर में, ठीक है, लीवर में स्टोर होता है ये, किसमें, लीवर में स्टोर होता है ये। यकृत का सबसे बड़ा यानी कि एक्सोक्रिन ग्लैंड बहिस्रावी ग्रंथि है, सबसे बड़ा ग्रंथि कौन सी है, बहिस्रावी ग्रंथि। यकृत जो है क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है, यानी कि एक्सो एक्सोक्रिन ग्लैंड ग्लैंड है, बहिस्रावी ग्रंथि, ठीक है। और बात करें हम बात करें हम यकृत में गड़बड़ी के कारण पीलिया रोग हो जाता है, ठीक है। यकृत अगर लीवर में हमारी अगर कोई दिक्कत है तो क्या हो जाता है, पीलिया रोग होता है, पीलिया डिजीज। और इसमें यूरिया का निर्माण होता है पीलिया में, ठीक है, यूरिया का निर्माण होता है। और किसमें, यकृत में, ठीक हो गया, यूरिया का निर्माण होता है। और ओल्ड आरबीसी को नष्ट करता है यकृत, ठीक है, क्या करता है, ओल्ड आरबीसी को यकृत नष्ट कर देता है। और इसमें कुछ विटामिन संचित होते हैं। कौन कौन से विटामिन यकृत में संचित होते हैं, तो विटामिन ए होता है, विटामिन डी होता है, विटामिन ई हो गया और विटामिन के जो है इसमें यकृत में संचित होता है, ठीक है। क्या क्या होता है, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर आपका सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो तपेदिक रोग होता है, तपेदिक रोग होता है, ठीक है। तो तपेदिक रोग होता है, the causes of tuberculosis is, ठीक है। तो ट्यूबरकुलोसिस क्लोसिस का कारण क्या है, जो ट्यूबरकुलोसिस होता है उसका टीबी, ठीक है, टीबी बोलते हैं, टीबी जो उसका कारण क्या है, ठीक है। तो क्या है, जी विषाणु हो गया, जीवाणु हो गया, कवक हो गया, प्रोटोजोआ, ठीक है, विषाणु वायरस, जीवाणु बैक्टीरिया, कवक फंगी और प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ, ठीक है। तो क्या होता है तपेदिक रोग का कारण, ठीक है, कॉजेज ऑफ ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। तो क्या है ट्यूबरकुलोसिस का कारण, तो ये है आपका जीवाणु, क्या है, जीवाणु होता है, यानी कि बैक्टीरिया। क्या होता है, बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया रोग से ट्यूबरकुलोसिस होता है। तो बात करें ट्यूबरकुलोसिस की, तो ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु के द्वारा फैलता है ये, बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है ये। और इस पर रोगी को खांसी के साथ क्या होता है, कफ एवं ब्लड निकलता है उसकी, ठीक है, क्या निकलता है, कफ और ब्लड निकलता है इसका। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number eight. Question number eight की बात करें तो पेप्सिन होता है, ठीक है, पेप्सिन होता है, पेप्सिन इज, पेप्सिन इज यानी कि पेप्सिन होता है हार्मोन, विटामिन, एंजाइम और पोषण तत्व, ठीक है। तो क्या होता है पेप्सिन, पेप्सिन होता है, पेप्सिन होता है, पेप्सिन क्या होता है आपका हार्मोन, विटामिन, एंजाइम, पोषक तत्व। पेप्सिन आपका होता है, pepsin is enzyme, pepsin is enzyme होता है, ठीक है। क्या होता है, एंजाइम होता है। बात करें तो यह क्या करता है, यह प्रोटीन को पेप्स पेप्टोन्स में परिवर्तित करता है। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को पेप्टोन्स में परिवर्तित कर देता है। और एक बात याद रखने योग्य है कि सभी एंजाइम क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं, सभी एंजाइम क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं, लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं, ठीक है।
सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं, लेकिन जो प्रोटीन, जो सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं। Next question, question number nine. Question number nine की बात करें तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा है, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहते हैं। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहते हैं। What is the scientific study of insect, ठीक है, what is the scientific study of insect. तो कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? एंटोमोलॉजी, मैके मैकोकोलॉजी और इक्थियोलॉजी और पैरासिटोलॉजी, ठीक है। तो कीटों के अध्ययन को क्या कहते हैं? कीटों का जो इंसेक्ट की स्टडी को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? ये कहते हैं आपका एंटोमोलॉजी कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? एंटोमोलॉजी कहा जाता है कीटों के अध्ययन को, इंसेक्ट, ठीक है। द इसके स्टडी को क्या कहते हैं? Insect study, the scientific study of insect, entomology, ठीक है। इसके बाद बात करें जो अन्य वो हैं, ठीक है, एक्थियोलॉजी। एक्थियोलॉजी जो मत्स्य की संरचना होती है, ठीक है, मत्स्य की यानी कि मछली की जो स्ट्रक्चर होता है उसके बारे में कार्य की इत्यादि का अध्ययन किया जाता है एक्थियोलॉजी में, मछली वगैरह की संरचना और उसके वर्केबल में, ठीक है। और पैरासिटामो पैरासिटोलॉजी की बात करें तो ये परजीवी जीवों का अध्ययन करता है, ठीक है। और मैक मेलेकोलॉजी की बात करें तो मेलेकोलॉजी जो है मोलस्का और इसके खोलों का अध्ययन करता है, ठीक है। मोलस्का और इसके खोलों का अध्ययन कौन करता है? मेलेकोलॉजी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number nine. Question number nine की बात करें तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा है जैव विकास एवोल्यूशन को सर्वप्रथम समझाया था, ठीक है। तो जैव विकास एवोल्यूशन को हु फर्स्ट एक्सप्लेन्ड एवोल्यूशन, ठीक है। तो एवोल्यूशन को किसने समझाया था? किसने समझाया था? Einstein, Charles Darwin, Lamarck, Newton. किसने समझाया था एवोल्यूशन को? एवोल्यूशन को किसने समझाया था? ऐसे जैव विकास होता रहता है, ठीक है, निरंतर ये प्रक्रिया प्रकृति में, नेचर में चलती रहती है, ठीक है। तो जैव विकास एवोल्यूशन सर्वप्रथम किसने समझाया था? लेमार्क द्वारा समझाया गया था। किसके द्वारा? लेमार्क के द्वारा इसे समझाया गया था। तो बात करें लेमार्क के द्वारा, ठीक है, जो एक फ्रांसीसी जीव विज्ञानी, ठीक है, बायोलॉजिस्ट थे, बायोलॉजिकल साइंस साइंटिस्ट थे, ठीक है, जो फ्रांसिस फ्रांस के थे, और इनका नाम क्या था? जीन बेस्ट बेस्टिस्टे डी लेमार्क, ठीक है, जीन बेस्टिस्टे डी लेमार्क। और 1809 में उनकी पुस्तक जो फिलो जो फिलोसॉफी जूलॉजिकल में छपा था ये, ठीक है, जैव विकासवाद सिद्धांत। और इसे लेमार्क का सिद्धांत, ठीक है, लेमार्क का सिद्धांत या उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत किसने दिया था, ऐसा भी पूछ ले तो किसने दिया था? लेमार्क ने ही दिया था। यानी कि इसे हम क्या कहेंगे? इसे कहेंगे the principle of inheritance of acquired traits, ठीक है, ये कहेंगे। इसके बाद नेक्स्ट हो गया नेक्स्ट की बात करें question number twelve, question number twelve की बात करें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा है एम्फीबिया बनाता है, ठीक है। तो एम्फीबिया क्या बनाता है? एम्फीबिया बहुत तेज़ी से चलने वाले नावों को बनाता है, केवल जल में ही रह सकने वाले, जो जल में रह सकने वाले पशुओं को पशुओं को बनाता है, केवल स्थल पर रह रह सकने वाले पशुओं को बनाता है, जल एवं स्थल दोनों में रह सकने वाले पशुओं को बनाता है, ठीक है। जो एम्फीबिया टेल्स, ठीक है, एम्फी एम्फीबिया क्या बताता है? एम्फीबिया टेल्स, ठीक है, कौन क्या बताता है एम्फीबिया? तो एम्फीबिया क्या बताता है हमें? जल में जो रहने वाले होते हैं, ठीक है, जल और जल में जो रहने वाले हैं, क्या जल में जो रहने वाले हैं, जल और स्थल में जो रह रह सकने वाले जो पशु होते हैं उनके बारे में एम्फीबिया हमें बताता है, ठीक है। एम्फीबिया क्या बताता है हमें? जल एवं स्थल दोनों पर रह सकने वाले पशुओं के बारे में वह बताता है, ठीक है। तो एम्फीबिया इनका अध्ययन होता है। तो एम्फीबिया अर्थात उभयचर वर्ग, ठीक है, एम्फीबियन उभयचर यानी कि उभयचर वर्ग के जो जल और थल में रह सकते हैं, इसके अंतर्गत जंतु आते हैं, ठीक है, एम्फीबिया के अंतर्गत। और जिसके स्थलीय शरीर जलीय और स्थलीय दोनों प्रकार के जीवों के जीवन के लिए उपयोगित होते हैं और ये असमतापी होते हैं और इनके जिनके शरीर का तापमान वातावरण ताप के अनुसार घटता बढ़ता रहता है, जैसे मेढक और टोंड इत्यादि, ठीक है। इसके जो उदाहरण हैं एम्फीबिया के वो क्या हैं? मेढक है और टोंड वगैरह हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number thirteen. Question number thirteen की बात करें तो पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? पौधे के कौन से भाग से हमें हल्दी प्राप्त होती है? तो हल्दी हमें from which part of the plant in turmeric obtained, ठीक है, from which part of the the plant in turmeric obtained, तो किसमें से प्राप्त होती है हमें? ये प्राप्त होती है हमें किससे प्राप्त होती है? जड़ से, स्टेम, ठीक है, रूट हो गया जड़, और फल हो गया, फ्रूट हो गया, पुष्प हो गया, फ्लावर एंड स्टेम तना, ठीक है। तो किससे प्राप्त होती है? ये हमें प्राप्त होती है तने से, यानी कि स्टेम से प्राप्त होती है, तने से, ठीक है। किससे प्राप्त होती है? तने से प्राप्त होती है हल्दी हमें, ठीक है। बात करें इसके बारे में तो हल्दी का पौधा एक प्रकंदी यानी कि राइजोम बहुवर्षीय शाकीय पौधा है। क्या है, किस प्रकार का पौधा है? तो हल्दी का पौधा किस प्रकार का पौधा है भी आ सकता है क्वेश्चन में। तो प्रकंदी यानी कि राइजोम बहुवर्षीय शाकीय पौधा है, ठीक है। तो एक ही साल में नहीं होता, दो साल तीन साल भी रख दोगे तो लग होता रहता है, ठीक है, ज़मीन के अंदर। जिसका वानस्पतिक नाम क्या है, जिसका बॉटनिकल नाम कुरकुमा लांगा है, ठीक है, कुरकुमा लांगा है। और यह एक जिंजीबरेसी जिंजीबरेसी के अंतर्गत आता है और उत्पत्ति स्थल यानी कि उष्णकटिबंधीय स्थल एशिया, ठीक है, ट्रॉपिकल साउथ एशिया एशिया में उगता है यह। इसकी जो उत्पत्ति स्थल है वो ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल साउथ एशिया में है, ठीक है। इसका, जिसका उपयोग औषधि मसाले तथा रंग कारक आदि इत्यादि के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग तो आप सबको पता ही है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number fourteen. Question number fourteen की बात करें तो फोर्टीन है हमारा प्याज के छिलकों पर आंसू आते हैं, ठीक है। तो प्याज छिलने पर क्या होता है, आंसू आते हैं, क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं। प्याज क्या निष्कासित करते हैं, the tears cone on the while the peeling on the onion because the onion is expelled, ठीक है। तो को क्या एक्सपेल्ड करता है, tears cone on the while the peeling the onion because the onions expelled, ठीक है। तो क्या एक्सपेल्ड करता है ये, सल्फोनिक अम्ल, सल्फोनिक एसिड, सल्फेनिक अम्ल, सल्फेनिक एसिड, एमिनो अम्ल, एमिनो एसिड और कार्बोनिक, कार्बोनिक अम्ल की बात करें तो कार्बोनिक एसिड, ठीक है। तो प्याज के छिलकों के आंसू उतारने के लिए जो छिलके जब उतारते हैं तो आंसू आते हैं, ठीक है। तो आपने सामान्य तौर पर इसे देखा ही होगा। तो ये किसके कारण आते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें होता है सल्फेनिक अम्ल होता है, सल्फेनिक एसिड होता है, ठीक है। क्या होता है, सल्फेनिक एसिड के कारण क्या आते हैं, हमें आंसू आते हैं, ठीक है, आंसू आते हैं। और इसके बाद बात करें प्याज काटने पर जो सिंथेज क्या होता है, यहाँ सिंथेज नामक एंजाइम निष्कासित होता है। तो प्याज काटने पर कौन सा एंजाइम निष्कासित होता है, कौन सा एंजाइम निष्कासित होता है अगर पूछ लिया जाए तो क्या होता है, ये क्या करता है, एक्सपेल्ड क्या करता है, सिंथेज, सिंथेज एंजाइम को एक्सपेल्ड करता है, ठीक है। तो सिंथेज एंजाइम प्याज में उपस्थित सल्फोनाइड जो सल्फाऑक्साइड एमिनो अम्ल को अम्ल को सल्फेनिक अम्ल में परिवर्तित कर देता है, ठीक है। कि इसे क्या परिवर्तित करता है, सल्फाइड, जो सल्फाइड एमिनो अम्ल होता है उसको सल्फेनिक अम्ल में चेंज कर देता है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फिफ्टीन हो गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो पपीते में पीले रंग का कारण है, पपीते में पीले रंग का कारण है पपेन, लाइकोपिन, यानी कि पपीते में पीले रंग का कारण क्या है, the reason for the yellow colour of colour in papayas, ठीक है। तो पपाया में जो येलो कलर होता है, ठीक है, तो ये किसके कारण होता है, पपेन, लाइकोपिन, कैरिकाजेंथिन और कैरोटीन, किसके कारण होता है, पपीते में पीला रंग किसके कारण होता है, ठीक है। तो किसके कारण होता है, ये होता है आपका कैरिकाजेंथिन के कारण होता है। किसके कारण होता है, कैरिकाजेंथिन के कारण पपीते में पीले रंग का कारण होता है, कैरिकाजेंथिन के कारण। बात करें पपीता, पपीते का जो वानस्पतिक नाम है वो है कैरिका पपाया। क्या है, जो बॉटनिकल नेम ऑफ पपाया, तो कैरिका, कैरिका पपाया। और पपीते में जो है जो उपस्थित कैरिकाजेंथिन वर्णक होता है, इसका रंग क्या होता है, पीला होता है, ठीक है। क्या होता है इसमें वर्णक, जो रंग होता है वो होता है कैरिकाजेंथिन वर्णक के कारण वो इसका रंग क्या कर देता है, पीला कर देता है, ठीक है, येलो।
इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number sixteen. Question number sixteen की बात करें तो हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद है, ठीक है। तो हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद है, ठीक है। The term that produced the maximum ATP molecules in our system is, ठीक है, the term that produced maximum ATP molecules in our system, ठीक है। तो क्या होगा इसका, कौन करता है ये हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी यानी कि मैक्सिमम एटीपी मॉलिक्यूल्स को कौन उत्पन्न करता है? ग्लूकोज का अपघटन, ठीक है, ग्लूकोज का अपघटन, अपघटन यानी कि डिकम्पोजिशन, ठीक है, डिकम्पोजिशन ऑफ ग्लूकोज, क्रेब्स चक्र, ठीक है, क्रेब्स साइकिल, और अंतिम श्वसन श्रृंखला यानी कि लास्ट रेस्पिरेटरी चेन, और लास्ट रेस्पिरेटरी चेन हो गया, और जल अपघटन, ठीक है, यानी कि डिकम्पोजिशन ऑफ वाटर। तो क्या होता है जो हमारे तंत्र में जो होता है, जो सिस्टम होता है हमारा, सिस्टम में कौन क्या करता है, तंत्र में अधिकतम ATP, maximum ATP adenosine triphosphate होता है एटीपी, ठीक है। एटीपी अणुओं का उत्पन्न कौन कौन सा उत्पन्न करने वाला कौन सा पद है? ग्लूकोज का अपघटन, decomposition of glucose, Krebs cycle हो गया, अंतिम श्वसन यानी कि लास्ट रेस्पिरेटरी चेन हो गया, और जल अपघटन यानी कि वाटर डिकम्पोजिशन। कौन सा होता है आपका उत्तर? आपका उत्तर है क्रेब्स चक्र। जो क्रेब्स चक्र होता है वो क्या करता है हमारे तंत्र में, हमारे सिस्टम में क्या करता है, अधिकतम एटीपी यानी कि मैक्सिमम एटीपी एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट अणुओं को, मॉलिक्यूल्स को उत्पन्न करने वाला पद है क्रेब्स चक्र, ठीक है। इसके बाद बात करें हम श्वसन, जो श्वसन तंत्र की जो रेस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है में अधिकतम एटीपी यानी कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद क्या है? क्रेब्स चक्र है यानी कि क्रेब्स साइकिल है, ठीक है। यह चक्र क्या करता है, यह साइकिल कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। भाई जो हम बात करें क्रेब्स चक्र की, जो कौन सी कोशिका में संपन्न होता है, यह चक्र कोशिका के किसमें, चक्र कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है और मतलब कंप्लीट होता है। और इस चक्र की खोज किसने की थी, हैंस क्रेब्स ने करी थी। भाई अब बात आती है कि क्रेब्स चक्र की खोज किसने करी थी, ठीक है, क्रेब्स चक्र की खोज किसने करी थी, तो क्रेब्स चक्र की खोज करी थी हैंस क्रेब्स ने। किसने करी थी, हैंस क्रेब्स ने क्रेब्स चक्र की खोज करी थी, ठीक है, क्रेब्स साइकिल की। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number seventeen. Question number seventeen की बात करें तो राइजो जो राइबोजाइम होते हैं, राइबोजाइम हैं, ठीक है, तो राइबोजाइम इज, राइबोजाइम इज या राइजो राइबोजाइम आर, ठीक है, तो राइजो राइबोजाइम जो होते हैं वो क्या होते हैं, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन्स, इनमें से कोई नहीं, none of these. DNA, RNA और प्रोटीन्स इनमें से कोई नहीं, यानी कि नन ऑफ these, ठीक है। तो क्या होते हैं जो राइजो राइबोजाइम होते हैं वो होते हैं आपके आरएनए होते हैं। क्या होते हैं? आरएनए, ठीक है, क्या होते हैं? आरएनए होते हैं राइजो राइबोजाइम। और राइबो न्यूक्लिक एसिड एंजाइम, ठीक है, राइबो न्यूक्लिक एसिड एंजाइम यानी कि राइजो राइबोजाइम्स आरएनए अणु हैं, आरएनए मॉलिक्यूल्स हैं ये, ठीक है, जो विशिष्ट जैव रासायनिक प्रक्रियाओं की रिएक्शन को उत्प्रेरित करने की क्षमता रखते हैं, ठीक है। क्या रखते हैं? जो जैव रासायनिक यानी कि जैव रासायनिक बायोकेमिकल रिएक्शन को उत्प्रेरित उत्प्रेरित करने की क्षमता रखते हैं। और आरएनए की खोज किसने करी थी? आरएनए की खोज भी काफ़ी पूछा जाता है ये भी क्वेश्चन। तो आरएनए की खोज किसने करी थी? फ्रेडरिक मिचेर ने करी थी। किसने करी थी? फ्रेडरिक मिचेर द्वारा की गई थी आरएनए की खोज। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 की बात हम करेंगे तो मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व होता है। मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा होता है, इसके बारे में पूछ रहा है। The maximum amount found in the human body is, ठीक है, the maximum amount found is the human body is क्या होता है? लोहा यानी कि आयरन, सोडियम, फास्फोरस, कैल्शियम, ठीक है, आयरन, सोडियम, फास्फोरस, कैल्शियम कौन सा होता है? ये होता है आपका कैल्शियम जो होता है, कैल्शियम जो धातु होती है कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम, कैल्शियम क्या होता है मानव शरीर में इनमें से, इन तत्वों में से, इन चार तत्वों में से सबसे अधिक पाया जाता है, ठीक है। सोचने वाली ये बात है कि इसमें और भी ज़्यादा होते हैं शरीर में, मानव बॉडी में हम नीचे बताएंगे, तो इनमें से ज़्यादा कौन सा होता है? कैल्शियम होता है। अब परसेंटेज की बात करें तो मानव शरीर में प्रधान रूप से छः तत्व पाए जाते हैं, ठीक है। छह तत्व कौन से कौन से? Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस, ठीक है। इतने प्रधान रूप से छह तत्व पाए जाते हैं मुख्य रूप से, ठीक है। मेन कितने हुए, कितने एलिमेंट हैं शरीर में? तो छः हैं। और जो oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस हैं, ठीक है। तो मानव शरीर में क्या होता है? ऑक्सीजन, अब यहाँ पे ऑक्सीजन का ऑप्शन नहीं था, ठीक है, पैंसठ प्रतिशत ऑक्सीजन है, ठीक है, sixty five percent oxygen, eighteen percent carbon, ten percent hydrogen और three percent nitrogen, calcium one point four percent और वन पॉइंट वन परसेंट क्या है? फास्फोरस होता है, ठीक है। क्या होता है? वन पॉइंट वन परसेंट फास्फोरस होता है। तो इसको जरूरी आपने ये याद कर लेना है इनके परसेंटेज, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो रेशम कीट पालन को कहते हैं। रेशम कीट, ठीक है, ऐसे रेशम के कीड़े होते हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं, तो ऐसे ही पत्तियों में होते हैं, तो इससे क्या करते हैं ये रेशम कीट पालन, रेशम कीट पालन को कहते हैं। यानी कि आपका क्वेश्चन नंबर 19 जो what is the silk silk rearing, ठीक है, सिल्क रेयरिंग क्या होता है, रेशम कीट पालन, सिल्क रेयरिंग क्या होता है, एपीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, सेरीकल्चर और फ्लोरिकल्चर, ठीक है, क्या होता है आपका, ये होता है सेरीकल्चर कहा जाता है, ठीक है, सेरीकल्चर कहा जाता है रेशम कीट पालन। काफ़ी एग्जामों में पूछा जाता है, कॉमन सा आंसर है इसका, ठीक है, तो छोटा सा क्वेश्चन है ये, तो इसको काफ़ी एग्जामों में पूछते हैं। रेशम कीट पालन को कहते हैं सेरीकल्चर। अब बात करें अन्यों की, ठीक है, तो जो एपीकल्चर कहते हैं, एपीकल्चर की बात करें तो एपीकल्चर हम किसे कहते हैं, व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन, ठीक है, जो शहद होता है, शहद, ठीक है, तो हनी, ठीक है, हनी बोलते हैं, हनी, जो हनी का प्रोडक्शन होता है व्यापारिक स्तर पर, यानी कि बड़े स्तर पे, उसे क्या बोलते हैं, एपीकल्चर। हॉर्टिकल्चर की बात करें तो हॉर्टिकल्चर पुष्प और फल देने वाले पौधों का अध्ययन, यानी कि जो फूल और क्या देते हैं, बागवानी, ठीक है, फूल और फल देते हैं, उनका अध्ययन किया जाता है हॉर्टिकल्चर के अंदर, यानी कि बागवानी के अंदर। सेरीकल्चर की बात करें तो ये कच्चे रेशम के उत्पादन हेतु कीट पालन होता है, बता दिया, रेशम कीट पालन, ठीक है। और बात करें फ्लोरिकल्चर की तो ये सजावट के काम आने वाले पुष्पों का अध्ययन होता है फ्लोरिकल्चर, जो सजावट के काम आते हैं उनके बारे में होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के बारे में बात करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी निम्न में से कौन सी है? Which of the following is the smallest bone in the human body, ठीक है, तो smallest bone in the human body, ठीक है, which of the following the smallest bone in the human body, human body में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? ठीक है, स्टेपीज, वोमर, मेलियस और इनकस, ठीक है, तो क्या होती है ये सबसे छोटी हड्डी होती है, कान की, कान में होती है ये स्टेपीज हड्डी होती है, ठीक है, क्या होती है, ईयर में होती है, कान में, और ये किस प्रकार की दिखाई देती है आपको चित्र में दिखाया गया है, ठीक है, क्या है, स्टेपीज, ठीक है, क्या है, स्टेपीज, ये छोटी सी हड्डी होती है, सबसे छोटी सी हड्डी, ठीक है। इसके बारे में बात करें तो मानव शरीर की सबसे छोटी जो हड्डी होती है, जो बोन होती है, smallest bone of human body, तो वो होती है स्टेपीज होती है, और जो मानव के कान में पाई जाती है, ठीक है, कौन, ह्यूमन्स, ह्यूमन के क्या कान में, ईयर में पाई जाती है। बात करें जबकि मानव शरीर की सबसे जो सब बड़ी हड्डी है, ठीक है, biggest bone of human body बात करें तो ये फीमर है, ठीक है, जो कहाँ पे पाई जाती है, थाइज में पाई जाती है, यानी कि जांग में पाई जाती है, थाइज में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर हमारा 21। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें तो मनुष्य के शरीर में पसलियों में कितने जोड़े होते हैं? मनुष्य के शरीर में पसलियों में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? ठीक है, ये पसलियों का आपका स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? 12 हो गए, 10 हो गए, 14 हो गए, 11 हो गए। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? ठीक है, तो how many, how many pairs in the ribs are there in human body, ठीक है, तो how many pairs of ribs are there in a human body, ठीक है, तो कितने होते हैं, uh, कितने रिब्स पेयर होते हैं ह्यूमन बॉडी में? तो हम ये कह सकते हैं कितने होते हैं, 12 होते हैं। कितने होते हैं? 12 पेयर होते हैं। कितने? 12 पेयर होते हैं। इसके बाद बात करें ह्यूमन बॉडी की, तो जो मनुष्य के शरीर में पसलियां यानी कि रिब्स जो होती हैं, मनुष्य ह्यूमन बॉडी में रिब्स की जो टोटल नंबर्स ऑफ रिब्स की बात करें तो 12 पेयर्स होते हैं, यानी कि 12 जोड़ी होती हैं, अर्थात यानी कि 24 होती हैं। जोड़ी जहाँ पे नहीं लिखा होगा यानी कि पेयर्स जहाँ पे नहीं लिखा होगा जोड़े, तो हम बात करेंगे टोटल कितनी पसलियाँ होती हैं, टोटल रिब्स कितनी होती हैं, तो टोटल रिब्स ह्यूमन बॉडी में 24 होती हैं, ठीक हो गया, और 12 जोड़े हो गए, ठीक है। तो सभी पसलियाँ मिलाकर लगभग बेलनाकार पिंजरा बनाती हैं, ठीक है। क्या बनाती हैं? एक बेला बेलनाकार कितना पिंजरा बनाती हैं, यानी कि केज बना देती हैं, और जिसमें फे, फेफड़ा लंग्स है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है? फेफड़ा लंग्स होते हैं और तथा हृदय यानी कि हार्ट होता है इसके अंदर। ये आपका जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर इसमें कितनी पसलियाँ होती हैं, यानी कि 12 जोड़ी होती हैं। अगर हम गिने तो इनको 12 जोड़ी होंगी, और टोटल अगर दोनों को दोनों तरफ जोड़ देंगे तो बारह बारह चौबीस हो जाएंगी। और इसके अंदर क्या होता है, एक तो आपका फेफड़ा हो गया, लंग्स हो गया और हार्ट हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें तो मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी एक पाचक एंजाइम नहीं है? ठीक है, मानव शरीर में निम्न में से कौन सी एक पाचक एंजाइम नहीं है? Which one of the following is not a digestive enzyme in the human body, human system, ठीक है। तो which one of the following is not a digestive enzyme in the human system, ठीक है। तो ह्यूमन जो ह्यूमन के सिस्टम, ह्यूमन सिस्टम में है, मानव तंत्र में, वो कौन सा एक डाइजेस्टिव जो पाचन एंजाइम नहीं है, यानी कि डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं है, ठीक है। ट्रिप्सिन, गैस्ट्रिन, टॉयलिन, पेप्सिन, ठीक है। तो कौन सा नहीं होता है इसमें, पाचन एंजाइम कौन सा नहीं होता है, कौन सा नहीं होता है? आपका जो गैस्ट्रिन होता है, क्या गैस्ट्रिन होता है ये पाचन एंजाइम नहीं होता है। बाकी क्या होते हैं? ट्रिप्सिन, टाइलिन और पेप्सिन क्या होते हैं? एक पाचक डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं। बाकी गैस्ट्रिन जो है डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं है, ठीक है। इसके बारे में बात करें तो जो ट्रिप्सिन की बात करें, ट्रिप्सिन ट्रिप्सिन जो होता है अग्नाशय में होता है और टॉयलिन के जो टॉयलिन होता है, टॉयलिन लार ग्रंथि में होता है एंजाइम, जो पाचक की बात कर रहे हैं, ठीक है। जो ट्रिप्सिन कहाँ ट्रिप्सिन कहाँ पे करता है? वो अग्नाशय में करता है। और जो टॉयलिन होता है वो लार ग्रंथि में होता है एंजाइम, और पेप्सिन जो एंजाइम होता है आपका आमाशय में होता है। तो ये क्या है? तीनों पाचक एंजाइम हैं, ठीक है, डाइजेस्टिव एंजाइम है, किसी न किसी प्रकार भोजन को ये डाइजेस्ट करते हैं, पचाते हैं, ठीक है। इसके बाद बात करें ट्रिप्सिन एवं पेप, पेप्टिडेज, ठीक है। ट्रिप्सिन एक पेप्टिडेज है, क्या है? ट्रिप्सिन एक पेप्टिडेज है और जो पेप्टी पेप्टी पेप्टाइड्स को तोड़ने का कार्य करता है। ट्रिप्सिन क्या है? ट्रिप्सिन का एक कार्य और है, एक पेप्टिडेड है और यह क्या करता है? पेप्टाइड्स को तोड़ने का कार्य करता है। अब क्वेश्चन में पूछा जाता है कि पेप्टाइड्स को तोड़ने का कार्य कौन सा एंजाइम करता है, ठीक है। तो पेप्टाइड्स को तोड़ने का तोड़ने का कार्य कौन सा एंजाइम करता है? तो कौन सा करता है आपका? ट्रिप्सिन द्वारा किया जाता है ये कार्य, ठीक है। तो गैस्ट्रिन की बात करें, गैस्ट्रिन क्या है? एंजाइम नहीं है, एक हार्मोन है। क्या है? एक हार्मोन है। और गैस्ट्रिन जो एक आमाशय में जी जो जी कोशिका होती हैं, जी सेल्स होती हैं तथा ग्रहणी द्वारा मुक्त होता है ये, ठीक है। किसके द्वारा? ग्रहणी द्वारा मुक्त होता है, ये जी सेल्स है। और ये गैस्ट्रिन क्या है? एक हार्मोन है, ठीक है। क्या है? हार्मोन है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty three. Question number twenty three की बात करें तो विटामिन सी का मुख्य स्रोत, ठीक है, विटामिन सी का मुख्य स्रोत क्या है? तो vitamin C, the main source of vitamin C, ठीक है, main source of vitamin C. तो विटामिन सी के क्या स्रोत हैं? कच्चे कच्चे एवं ताज़े फल हो गए, दूध मिल्क हो गया एंड घी हो गया और दालें होगी, ठीक है। तो सोर्स ऑफ विटामिन सी का main source of vitamin C क्या होते हैं? विटामिन सी के ये कच्चे फल वगैरह होते हैं। क्या होते हैं? कच्चे फल वगैरह और ताज़े फल और कच्चे कच्चे और ताज़े फल विटामिन सी के सोर्स होते हैं। बात करें इसके बारे में, विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है यानी कि केमिकल जो नेम है, जो केमिकल नेम है उस इसका रासायनिक नाम है जो वो है एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड हो गया विटामिन सी। इसका सबसे उत्तम स्रोत आंवला है, ठीक है, उत्तम स्रोत कौन सा है? आंवला है, ठीक है। तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत कौन सा है? आंवला है। और इसके अलावा यह खट्टे फलों जैसे नींबू, संतरा, मौसमी आदि से होता है, ठीक है। जब आप जैसे जैसे क्वेश्चन करते हैं या मतलब कभी भी पढ़ाई करते हैं तो उसमें क्या है कि जैसे एक एलिमिने एलिमिनेशन मेथड होती है। एलिमिनेशन मेथड में क्या होता है कि अपने आप से प्रश्न करना और ऑप्शनों को चुनना। जैसे आपने इसमें से ऑप्शन चुने, दो ऑप्शन आपने चुन लिए, दो ऑप्शन आपके सही हैं, राइट हैं, इनमें पचास पचास परसेंट की वो हो जाती है कि आप ये सही कर लें, ठीक है। और अगर आपने दो हटा दिए, हटाने की प्रक्रिया ज़्यादा होनी चाहिए कि ये ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो इस टाइप से एक एलिमिनेशन मेथड होती है, उस हिसाब से करा करें क्वेश्चनों को, उससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। क्योंकि पचास साठ क्वेश्चन हर कोई कर लेता है, लेकिन जो सिलेक्शन वाले क्वेश्चन होते हैं वो बीस से तीस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। बीस से तीस क्वेश्चन होते हैं। बीस से तीस क्वेश्चनों में आपका एलिमिनेशन मेथड जिन्हें कोई नहीं कर पाता है, फिर फिर भी कुछ लोग करते हैं, और जैसे कुछ नहीं आता है जो जिनके वो सही हो जाते हैं उनका सिलेक्शन होता है, जिनका नहीं होता है वो, ठीक है। तो उससे कि ऑप्शन छांटने वाला कि भाई ये तो नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता, पक्का है, दो बचे, दो में से फिफ्टी फिफ्टी में चांस आपके बन जाते हैं, ठीक है। तो बात करें तो दूध में मुख्य रूप से vitamin A, vitamin B, vitamin D और विटामिन के उपस्थित होते हैं, ठीक है। और जो विटामिन सी का जो मेन सोर्स है वो क्या है, आंवला है। और दालों में मुख्यतः प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है। घी में वसा वसा की प्रचुर मात्रा होती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी ट्वेंटी फोर, ठीक है। विटामिन डी का स्रोत है, ठीक है, विटामिन डी का स्रोत है। The main source of vitamin D, तो main source of vitamin D नींबू, सूर्य की किरणें, संतरा और काजू, ठीक है। तो क्या होता है विटामिन सी का स्रोत? विटामिन सी का स्रोत मेन सोर्स जो है वो है सूर्य की किरणें, धूप। क्या है विटामिन डी के लिए कौन सा सोर्स है? धूप, ठीक है, सबसे मेन सोर्स है और सबसे फ्री का सोर्स है विटामिन विटामिन डी का सूर्य की किरणें, ठीक है। विटामिन विटामिन डी सूर्य की किरणें यानी कि सनरेज हैं। सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण होता है जो स्किन से स्किन यानी कि कोशिकाओं द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? स्किन यानी कि स्किन सेल्स के द्वारा किया जाता है। मक्खन, यकृत, अंडा, जर्दी, वृक्क इत्यादि से भी मिलता है यह, ठीक है, यह मिलता है। और बच्चों बच्चों के रिकेट्स तथा वयस्कों को, बच्चों में तो क्या होता है विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है। और जो वयस्क होते हैं, जो वयस्क होते हैं उनमें क्या होता है, ऑस्टियोमैलेशिया, क्या होता है, ऑस्टियोमैलेशिया नामक बीमारी होती है, ठीक है। तो विटामिन डी की कमी से वयस्कों में कौन सा रोग होता है, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो क्या होगा इसका आंसर, ऑस्टियोमैलेशिया होगा, ठीक है। और विटामिन डी आपका स्रोत क्या है, धूप वगैरह, सूर्य की किरणें, मक्खन, यकृत, अंडे भी हो सकते हैं, ठीक है। मेन जो है विटामिन डी सूर्य की किरणों यानी कि सनराइज से मिलेगा। और बच्चों में कौन सा रोग होता है, रिकेट्स होगा होता है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया आपका question number twenty five. Question number twenty five, अलसी किसका प्रचुर मात्रा प्रचुर स्रोत है? अलसी, ठीक है। जो लिनसीड होता है, लिनसीड की बात करें, linseed is the abundant source of, ठीक है, तो प्रचुर स्रोत कौन सा है? मेन ठीक है, तो लिनसीड किसका प्रचुर स्रोत है? लिनसीड जो होता है, लिनसीड ऑयल भी आता है, आपने देखा होगा, ठीक है, हल्के हल्के इसके बीज होते हैं तो उनमें, ठीक है, और ये भुना हुआ लिनसीड भी आता है, काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। तो अलसी किसका प्रचुर स्रोत है? लिनसीड, ठीक है, तो किसका होता है? विटामिन सी, ओमेगा थ्री वसी अम्ल, आवश्यक अमीनो अम्ल, प्रतिऑक्सीडेंट, ठीक है, किसका होता है? अलसी जो होता है लिनसीड किसका स्रोत होता है? ओमेगा थ्री या वसीय अम्ल का। किसका होता है? ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का स्रोत होता है, ठीक है, इसका वसीय फैटी एसिड का, फैटी फैटी एसिड का, ओमेगा थ्री फैटी एसिड का स्रोत होता है। इसके बारे में बात करें तो अलसी, अलसी या तीसी जो है समशीतोष्ण, समशीतोष्ण का पौधा है। अलसी कैसा पौधा है? ये अलसी या इसको तीसी भी बोलते हैं, ये है समशीतोष्ण यानी कि ठंडे प्रदेशों का पौधा है, ठीक है, जहाँ कोल्डेस्ट वो होते हैं, ठीक है, वहाँ का प्लांट है ये। इसके बीज से तेल निकाला जाता है, लिनसीड ऑयल भी वो आता है, ठीक है, मार्केट में। तो इसमें ओमेगा थ्री वसी यानी कि omega three fatty acid, fatty acid काफ़ी मात्रा में मिलता है, ठीक है, और जो रक्त नलिकाओं वसाओं के जमाव को रोकने में सक्षम होता है, ठीक है। कभी-कभी जो ब्लॉकेज हो जाते हैं लिनसीड ऑयल का क्या कर दिया, जो नलिकाओं में जो, ठीक है, नलिकाओं में वसा हो, जो फैट वगैरह जमा हो जाता है, उसे रोकने में सक्षम होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty six. Question number twenty six हमारा जो है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Which one of the following pairs not correct, ठीक है, नॉट करेक्ट मैचेज, कौन सा इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? विटामिन डी सुखंडी, विटामिन सी मसूड़ों से खून आना, विटामिन ए हो गया गठिया, और विटामिन बी बेरी बेरी, ठीक है। तो कौन कौन से होते हैं? ये होता है आपका विटामिन ए आपका गठिया रोग, ठीक है, विटामिन ए से गठिया नहीं होता है, किससे होता है? विटामिन ए से होता है रतौंधी नामक रोग होता है। क्या होता है? रतौंधी नामक रोग होता है विटामिन ए की कमी से, ठीक है। तो विटामिन डी से सुखंडी रोग, ठीक है। विटामिन सी से मसूड़ों का खून, मसूड़ों पे क्या होता है? ब्लड आता है, ठीक है, इसका जो बताया था पहले। और विटामिन बी का बेरी बेरी रोग हो जाता है, ठीक है। तो बात करें इनके बारे में, ठीक है, तो विटामिन ए की कमी से कारण क्या होता है? रतौंधी नामक आँखों की बीमारी हो जाती है, ठीक है, रतौंधी नामक आँखों की बीमारी होती है विटामिन ए से। और विटामिन डी की कमी से क्या होता है? विटामिन डी की कमी से सुखंडी यानी कि सूखा रोग यानी कि रिकेट्स बताया था आपको, ठीक है, इसे सुखंडी यानी कि रिकेट्स यानी कि सूखा रोग भी कह सकते हैं हम। बीमारी प्रायः बच्चों को होती है ये, ठीक है। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, जो मसूड़ों में खून आना होता है, ठीक है। और विटामिन बी की कमी से क्या होता है? बेरी बेरी, जो कुपोषण और जन्य रोग होता है, कुपोषण वगैरह होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number 27। Question number 27 की बात करें तो रक्त समूहों की खोज किसने की थी, ठीक है। Which who discovered the blood group, ठीक है, who discovered the blood group, ठीक है। तो रक्त समूह की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, रॉबर्ट कोच ने, विलियम हार्वे ने और कार्ल लेडिस्टन ने, लेडिस्टिनर ने, ठीक है। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, रॉबर्ट कोच ने, विलियम हार्वे ने और कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त समूह जो कि ब्लड ग्रुप डिस्कवर्ड बाय, ठीक है। तो ब्लड ग्रुप किसने किस खोज की थी? तो ये की थी आपका कार्ल लैंड लैंडस्टीनर ने की थी, कार्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है। ये है कार्ल लैंडस्टीनर एक, ठीक है। तो बात करें इसकी तो 1900 में, ठीक है, 19 में क्या करा था इन्होंने, कार्ल लैंडस्टीनर ने चार रक्त समूहों, ठीक है, ए, ए बी, ए हो गया, बी हो गया, ए बी और ओ की खोज की थी, ठीक है। इन रक्त समूहों की ब्लड ग्रुप की खोज करी थी, ए बी और ए बी और ओ की खोज करी थी। कब करी थी? 1900 में करी थी, ठीक है। और जो रीसस बंदर में एक अलग फैक्टर ढूंढा गया, ठीक है, किसमें वो ढूंढा गया? एक अलग रीसस बंदर जो था उसमें क्या ढूंढा गया? एक अलग फैक्टर ढूंढा गया जिसे आर एच फैक्टर दिया गया। जो आर एच फैक्टर किसमें ढूंढा गया? तो रीसस बंदर है जो, ठीक है, रीसस बंदर यानी कि रीसस मंकी जो था उसमें क्या ढूंढा गया? आर एच फैक्टर ढूंढा गया। और इसे क्या दे दिया गया? आर एच फैक्टर नाम दे दिया गया, ठीक है। रक्त समूह ए एंटीजन, जो रक्त समूह ए का जो एंटीजन है स्मॉल ए हो गया, रक्त समूह बी का एंटीजन जो होगा बी हो गया, और एंटीजन जो होता है समूह बी का जो होता है ए बी, ठीक है, ए बी समूह का स्मॉल ए और बी, बी दोनों होगा ए बी में, ठीक है। एंटीजन, एंटीजन भी पूछे जाते हैं काफ़ी, एंटीजन और दो, दोनों नहीं हैं और उनके दोनों के नहीं हैं, ठीक है। तो समूह के रक्त में न तो कोई एंटीजन है, ठीक है, न तो कोई एंटीजन है, कोई नहीं एंटीजन उपस्थित रहता है, ठीक है, और नहीं कोई आर एच फैक्टर रहता है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number 28। Question number 28 की बात करें तो मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर ताप को नियंत्रित करता रखता है, ठीक है। तो टेम्परेचर कौन सा बनाए रखता है, ठीक है, नियंत्रित तापमान को कौन सा नियंत्रित करता है, ठीक है। तो यह है which of the human body regulate temperature, ठीक है। हमारा जो ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर होता है उसे कौन रेगुलेट करता है? हृदय हो गया हार्ट, यकृत लीवर, वृक्क किडनी, फेफड़ा हो गया लंग्स, ठीक है। तो इनमें से कौन सा होता है जो क्या करता है, ह्यूमन बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है? कौन सा होता है? आपका जो फेफड़ा होता है, लंग्स जो होते हैं, लंग्स जो होते हैं ये हमारे टेम्परेचर को, शरीर के जो शरीर का जो टेम्परेचर होता है उसको कंट्रोल करता है, यानी कि रेगुलेट करता है, ठीक है, नियंत्रित करता है। बात करें फेफड़ा जो कि लंग्स एक प्रमुख श्वसन अंग यानी कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन है जो कि शरीर का ताप नियंत्रित करता है, ठीक है, टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। और श्वसन क्रिया के दौरान शरीर में जो ऊतक होते हैं, टिश्यूज होते हैं, वो भोज्य पदार्थों यानी कि ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन ने से जहाँ तक एक ऊर्जा है, ठीक है, क्या है, ऑक्सीकरण यानी कि ऑक्सीडेशन से जहाँ एक और ऊर्जा है और उत्पन्न होती है, वही दूसरी ओर क्या होता है, ऑक्सीडेशन से जहाँ एक और उत्पन्न होती है और ऊर्जा उत्पन्न होती है, वहीं दूसरी ओर क्या हो जाता है, वाटर वेपोराइजेशन होता है, वाटर वेपोराइजेशन होता है और गैस का शरीर में उच्छ्वासन द्वारा निष्कासन होता है। बात करें जिनके परिणाम स्वरूप क्या होता है, शरीर का ताप नियंत्रित रहता है, कंट्रोल रहता है, ठीक है। कैसे कंट्रोल रहता है? श्वसन क्रिया होती है, श्वसन क्रिया में क्या होता है, टिश्यूज होते हैं, जो शरीर के टिश्यूज होते हैं, भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण यानी कि ऑक्सीडेशन होता है, जहां एक और क्या होता है, एक तरफ तो जो टिश्यूज का भोज्य पदार्थों का क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, और जहाँ दूसरी ओर क्या होता है, वो जो जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वही दूसरी ओर जलवाष्प भी बनता है, वाटर वेपोरेशन होता है, और शरीर का जो गैस के गैस का शरीर से उच्छ्वासन द्वारा निष्कासन होता है। तो इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, शरीर का जो टेम्परेचर होता है वो कंट्रोल रहता है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty nine. Question number twenty nine हमारा है, निम्नलिखित में से किसके संश्लेषण में कोलेस्ट्रॉल आवश्यक है? ठीक है, तो कोलेस्ट्रॉल किसके संश्लेषण में आवश्यक है? इंसुलिन। बात करें हम कोलेस्ट्रॉल किसके, ठीक है, तो which of the following cholesterol is necessary for the synthesis of, ठीक है, तो किसके सिंथेसिस के लिए कोलेस्ट्रॉल इम्पोर्टेंट है या आवश्यक है? तो इंसुलिन के लिए, और ये हो गया एस्ट्राडियोल के लिए, ग्लाइकोजन के लिए, उपयुक्त सभी के लिए। किसके लिए होता है ये? ये होता है आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, एस्ट्रोडियोल के लिए होता है ये, ठीक है। ये किसके लिए सिंथेसिस कोलेस्ट्रॉल आवश्यक होता है? एस्ट्रोडियोल के लिए, ठीक है। बात करें जो इंसुलिन होता है, इंसुलिन का निष्कर्षण अग्नाशय से होता है। इसके कमी से क्या होता है, चोनिया रोग यानी कि डायबिटीज, यानी कि चोनिया रोग मतलब शुगर हो जाता है। इंसुलिन में इंसुलिन का निष्कर्षण अग्नाशय में होता है और इंसुलिन की कमी से क्या हो जाता है, डायबिटीज होता है, ठीक है, डायबिटीज होता है, डायबिटीज यानी कि शुगर रोग होता है। और इंसुलिन जो है ग्लूकोज लीवर में ग्लाइकोजन के रूप में क्या रहता है, संचित रहता है। इंसुलिन कैसे लीवर में रहता है। तो ग्लूकोज के, ग्लूकोज लीवर में क्या रहता है, ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहता है, कलेक्ट रहता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number thirty. Question number thirty की बात करें तो जो बाल होते हैं, हेयर, जिस प्रोटीन का बना होता है उसे कहते हैं, which protein is the hair made of, ठीक है। तो हेयर किस प्रोटीन के बने होते हैं, which protein is is hair made of, ठीक है। तो किसके बने होते हैं जो बाल होते हैं, नाखून भी बात कर सकते हैं हम इसकी, ठीक है। तो ग्लो ग्लोबुलिन, म्यूसिन, किरेटिन, कैसीन, ठीक है। कौन सा प्रोटीन होता है इसमें, ये होता है आपका जो किरेटिन प्रोटीन होता है। कौन सा किरेटिन प्रोटीन होता है आपका, वही क्या है, एक किरेटिन क्या है, एक प्रोटीन है, ये बालों की वृद्धि से संबंधित होता है, ठीक है। तो बाल केराटिन नामक प्रोटीन के बने होते हैं, ठीक है। और यह क्या होते हैं, प्राणियों में नाखून, नाखून में भी होता है, नेल्स वगैरह में, और बालों में प्रमुख संरचनात्मक घटक है, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आ, सेशन अच्छा रहा होगा, ज़रूर बताएं, क्योंकि थोड़ा टाइम इसलिए लग गया क्योंकि हिंदी इंग्लिश काफ़ी, इंग्लिश में भी काफ़ी डिमांड थी, तो हमने ये भी आपको कन्वर्ट कर दिया और क्वेश्चन भी ज़्यादा थे और ज़्यादा से ज़्यादा हमने आपको क्वेश्चन इसमें कवर करवा दिए, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन भी कर दिया और इसी सीरीज में हमारी चलती रहेगी, ठीक है। बेझिझक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं अपना फीडबैक, ठीक है, कि क्लास कैसी लगी, और शेयर ज़रूर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, एजुकेशन ग्रुपों में अपने, ठीक है। तो सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तराखंड। कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।